नमस्कार कई बार महिलाएं सूर्य के थेज दूप में निकलते समय सन इस्क्रियन का उपियोग नहीं करती हैं परिणाम सुर्यूप उनकी कोमल तोचा पर काले धबे और डार्क स्पोर्ट हो जाते हैं सुन्दर महिलाओं के सहरे पर ये निशान सांद पर लगे दाग के समान दिखाई देते हैं तेज धूप में निकलते समय तशा को हाइडरेट बनाई रखना काफी जरूरी होता है यदि आप अक्सर धूप में निकलती हैं तो नियमित रूप से सन इस्क्रीन जरूर लगाएं यूवी किरने तशा को काफी नुक्सान पहुंचाती है इसलिए इन से प्रियाप्त सुरक्षा बनाई रखना बहुत ही महत्व पुर्ण होता है अगर आपकी तशा और चेहरे पर उमर के निशान जुरियां काले दाग धबे और डार्क स्पाट होच पे हैं इनहें निकालने के लिए आपको महंगी ब्यूटी क्रीम लगाने की जरूरत कतईधी नहीं है इसके लिए तो आपको अपने घर में ही कई ऐसी चीजें मिल जाएगी जिनका इस्तेमाल करके बिना एक पैसा खर्च किये प्राकर्तिक तरीके से आप अपने चहरे को बेडाग और चमकता दमकता बना सकती है आलू का इस्तेमाल कॉस्मेटिक उद्देशों और चहरे की विभिन समस्याओं के लिए किया जा सकता है आलू तचा के डार्क स्पोर्ट निकाल कर तचा को गोरा गुला भी बनाते हैं आलू से तचा को होने वाले फाइदे तचा फर आलू के रस का उप्योग करने से तचा मुस्चराइद होती है और उसे पोशन मिलता है आलू का रस लगाने से चहरे और तोचा पर जुर्या बनने की प्रकिरिया में काफी कमी आती है आलू का रस कील मुहासों में कमी लाता है आखों के चारों और बनने वाले काले घेरे भी आलू का रस लगाने से कम होने लगते हैं नमबर एक आलू का रस और नीमू का रस आलू का रस निकाल कर उसमें आधा नीमू का रस मिलाकर तसा के धबों पर लगाएं 15 मिनट तक रुकने के बाहर गुनकुने पानी से फचा को साप कर लें सहरा समत दमक उठेगा नमबर दो आलू और प्याज का रस आलू के रस के साथ बराबर की मातरा में प्याज का रस मिलाकर इस मिश्रन को तोचा पर प्रभावित जगों पर लगाएं इस रस को 10 मिनट तक अपना कारे करने दें इसके बाद तोचा को पानी से साप कर लें तोचा और सहरे का रंग कुछ दिनों में ही निखर जाएगा नमबर तीन आलू और गाजर का रस आलू और गाजर का रस बराबर की मातरा में मिलाएं तोचा पर बने हुए काले धबों पर इस मिश्रन को लगा कर लगबग आधे घंटे तक इसे अपना काम करने दें उसके बाद ठंडे पानी से पचा को साप कर लें और उसका कमाल देखें दोस्तों यह था आज का लाइफ चैंज देशी निसका होम रेमेडिज अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों में इसे सेर भी करें ताकि वे भी इन नुसकों का लाब उठा सकें और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारी चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो इसे सबस्क्राइब जरूर कर लें ताकि हम हमारे हर वीडियो आपकी सेवा में पहुंचा सकें अपना कीमती समय निकाल कर वीडियो देखने के लिए आप सभी दोस्तों का पहे दिल से धन्यवाद कल फिर मिलते हैं ऐसे ही किसी समतकारिक होम रेमेडीज और मुस्के के साथ में तब तक के लिए विदा दोस्तों धन्यवाद